एलो गाइज, I am Vishal Welcome to Basic Electrical Engineering इस वीडियो में हम discuss करेंगे कि जो हमारा Transformer होता है उसकी जो रेटिंग होती है वो KV में क्यों होती है और जो हमारा Motor होती है उसकी रेटिंग किलो वोर्ट में क्यों होती है तो जो वीडियो है इसमें मैं काफी simple way में आपको बताऊंगा कि ऐसा क्यूं है उससे पहले guys मैं आपके साथ कुछ basics of electrical discuss करूंगा अगर वैसे आपको पता होगा काफी basic है जो कि जो हमारी AC supply होती है AC supply इसके अंदर जो हमारी power होती है three types की classify की जाती है एक guys होती हमारी total power एक होती है हमारी active power और एक होती है हमारी reactive power अब यह क्या होती है अब consider करिए कि कोई आपका यह machine है machine यह आप motor ही consider करिए motor है इसके दो terminal है अब हम इसको जब on करेंगे मींज़ जब इसको हम चालू करेंगे तो हम इस पे एक supply source supply source provide करेंगे अभी source से जो भी power जाएगी इस motor के पास जिसके वैसे rotation में आईगी तो जो हमने पूरा पावर जो दिया है यह होती है कि जो भी हम supply दे रहे हैं वो होती हमारी total power अब एक्टिव पावर क्या होती है गाईज अब चितनी भी हमने इसको power दी अब यह motor है तो यह electrical to mechanical work करेगी अब electrical to mechanical work करेगी तो इस power में कुछ ना कुछ losses भी होंगे हमने total power तो दी अभी जो power है motor पूरी power को consume नहीं कर सकती कुछ power ही वह इसमें से इसको consume करेगी जो हमारी motor है total power में से जितनी भी power वह motor consume कर रही है total power में से वो होती है हमारी active power अब वो कितनी पावर कंजूम कर दी है वो जीन डिपैंड होता है पावर फेक्टर पर अभी वह आपको समझ आएगा अभी पर सा grandi असरी है टीबावर होती है जो कि हमारी लोड है वो कंजूम करता है अक्चुल में अब ध्याठीव पावर क्या होती है गाई जो एक्टिव प करती है imaginary power होती है यह लोड कंज्यूम नहीं करता तो मैं तीनों power का जो है discussion हो गया कि total power हमने दी कुछ power उसमें से consume करी लोड ने वह हो होगी हमारी active power एक हो थी reactive power एक होती है reactive power imaginary power होती है जो कि load to source source to load move करती है कोई भी जो हमारा लोड इसे नहीं करता तो यक्टिफ पावर की यूनिट अगर मैं एक बार एक्जम्पल के लिए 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 लेक्टिफ इसकी आपको इसका इसका कॉंसेट्ट क्लियर होगा ये क्या हो रहा है और एक चीज हो रहा है गाईस एक होता है हमारा power factor यह भी हमने discuss कर लिए यह भी यह भी अब power factor भी एक छोटा concept है उसके बाद आपको एक clear हो जागा एक minute में आपको पूरा point के clear होगा कि ऐसा क्यों हो रहा है बस power factor और हम discuss कर लेते हैं basics में अब जो हमारी total power थी guys यह थी हमारी total power जिसे मैं denote कर रहा हूँ S से यह होगी हमारा S active power है P जो की load consume कर रहा है यह है हमारी P यह active power है जो की load consume नहीं कर रहा है बस travel कर दी है source to load, load to source यह होगी हमारी Q इसे denote कर रहा है Q से अब जो इसके बीच का जो angle होता है यह होता है हमारा power factor, cos fine अब active power के case में अगर मैं power factor निकालूं तो base upon hypo तो cos theta होता है base कितना है P upon S तो power factor क्या है? power factor है कि जो हमारा load है जितनी power consume कर रहा है active power divided by total power वो होता है हमारा power factor यह भी हमें clear हो गया अब जो मारा power factor यह depends करता है कि जो हमारा load है किस nature का है means अगर हमारा resistive load है तो power factor की value 1 होती है inductive load है power factor की value कुछ different होती है capacitive load है तो हमारी power factor की value कुछ different होती है तो इस बस इतना हमारा concept clear करना था अब आपको और डेटेल में आपको क्लियर होगा कि ट्रांसफॉर्मर में क्लो वाट एंपियर क्यों होता है अब गईस यह है हमारे एक ट्रांसफॉर्मर अब हम समझेंगे कि जो हमारा क्लोवाट एंपेर है ट्रांसफोर्मर के अंदर वह क्यों है क्लोवाट क्यों नहीं है अब गईज यह हमारा ट्रांसफोर्मर है का कोर है अब मैं इस पर वाइंडिंग कर रहा हूं एक प्रैमरी वाइंडिंग यह कर रहूं मैं यहां पर secondary wind नहीं है transformer जैसे कि इसका name है transformer तो transformer क्या करता है guys transform करता है energy को one circuit to another circuit without changes frequency और power means guys आप जो भी इसको value देंगे वो यहां से इसको यहां पर क्या करेगा transform कर देगा means यहां के power यहां पर आ जाएगी without changes frequency जितनी frequency अपने इसदर परड़ करा है वही आपको यहां मिलेगी जितनी power इसकी यहां थी वही power आपको यहां मिलेगी without changes frequency so यह होता है मारा transformer transformer is a device which transforms energy from one circuit to another without changes frequency of power so guys अब क्या होता है यह ना तो frequency change हो रही है ना ही power change हो रही है तो हम इसमें क्या करते हैं अब transformer है कुछ input देंगे इधर हमने source input दिया अब consider करिए इधर की source की power थी total power हम दे रहे है transformer को कि दे थी voltage into current power तो इधर भी जो आपको power मिलेगी वह voltage into current मिलेगी means जो आपकी total power है s1 side वही s2 side रहेगी V1 I1 is equal to V2 I2 V1 upon V2 is equal to I2 upon I1 transformer ratio जो होता है हम बोलते है current inversely होता है तो उसका reason भी यह ही है अब क्या होता है इसके अंतर जो losses है वो नहीं हो रहे है इसका जो load है हम यहापे किस तरह का load है वो क्या load connect है वो हमें नहीं पता तो transformer की construction के जग time है हमें यह नहीं पता होता कि कि step का load है यहापर बट हमें यह पता है कि जो transform है बस वो energy को transform करेगा one circuit to another without changes frequency और वो इसलिए जो इसकी unit है वो glow watt ampere में है अगर small के लिए है तो हमारा volt ampere में होता है अगर large transformer है तो glow watt ampere में भी होते है अब जब भी आप इसके जब जो name plate होती है इसकी उस पर जो instruction लिखे होते है आपको लिखा रहेगा कि step down कर रहा है step up कर रहा है कितना आपके जो इसकी connections है delta connection है star connection है single phase है three phase है आपको यह नहीं लिखा रहेगा कि इसका power factor क्या है power factor guys इसी लिए नहीं लिखा रहे था क्योंकि हमें load नहीं पता कि step का load हम लगा रहे है company को यह नहीं पता कि load जो लगाओगे आप कि step का load लगाओगे कितना power factor आएगा इसका जो second reason है कि इसको जो हमारी transformer की rating है kv में क्यों होती है उसका second reason ये भी है अब जो हमारा transformer है energy को तो transform कर रहा है one circuit to another बट जब energy transform की जा रही है तो कुछ न कुछ इसके अंदर भी losses हो रहे है बट जो इसके loss हैं वो power factor पर depend नहीं होते हैं power factor पर क्यों नहीं depend होते हैं guys अब इसमें energy का conversion नहीं हो रहा है electrical to mechanical जैसे motor में होता था हमें नहीं पता कि हम load क्या लगाएंगे इसका power factor क्या होगा but हमें जो इसका जो अंदर का construction है इतना पता है कि जब हम इसको current या voltage supply देंगे तो कुछ इसके iron losses होंगे इस winding पर current flow होगा resistance के दुरू कुछ ना कुछ iron losses होगे जो की depend करते हैं आपके current पर I square R iron losses जो होते है हमारे iron losses I square R formula होता है तो current पर depend करते हैं और जो इसके हमारे core loss होगा core loss क्या होता है जैसे ही हम इस पर current पर winding पर current देते हैं तो magnetic field generate होती है यह magnetic field score के थूरू इस वाल के साथ लिंक करती है जो magnetic fields है कुछ न कुछ लीकेज भी होगा magnetic fields का जो magnetic field line का जो loss हो रहा है वो होता है due to voltage voltage जो इसके losses हो रहे हैं वो बस voltage और current पर depend कर रहे हैं इसलिए भी जो इसकी unit है voltage current होती है voltage ampere होती है और large scale में क्लो वोट ampere होती है बट गाईस इसमें कोई भी power factor का roll नहीं होता अगर हम जो हमारी motor होती है यह हमारी motor motor के अंदर rotor यह इसके दो input terminal rotor के उपर winding इसमें क्या है कि company को पता है जो motor है वो without winding नहीं चलेगी means winding है तो मतलब कि inductive load है inductive load inductive load है तो means कुछ न कुछ power factor आ रहा होगा power factor आ रहा होगा means कुछ न कुछ cos phi की value होगी तो company को पता है को इस फाइल की value कुछ न कुछ होगी तो इसलिए अगर हम इदर से P की value निकाले P के आता है active power तो P की value कि दिनी होगी P is equal to S into my cos phi cos phi power is equal to S क्या होता है गा total power B into my cos phi तो जहाँ पर भी हमारा हो रही है तो जिसमें convert होती है इसके पावर फेक्टर आता है इसमें energy बस transform हो रही है इधर से इधर without changes frequency और power power change नहीं हो रही है तो इसलिए जो इसकी rating है वो glow watt ampere में है और जो इसकी rating है वो glow watt में है अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को like करें चैनल को subscribe करें और आपका इस topic से related कोई भी doubt है तो आप में comment कर सकते हैं thank you